दोस्तों नमस्कार, सुरभि परिधान के बुटीक क्लासेस में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं boutique master Neelkanth Dewangan. दोस्तों, आपने अक्सर ध्यान दिया होगा, जब हम अस्तर को सुखाते हैं, धोकर जब सुखाते हैं तो वो अक्सर टेढ़ा-मेढ़ा हो जाता है और उसको कितना भी प्रेस किया जाए वो सीधा नहीं होता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, रेड कलर का ये जो अस्तर है इसी तरीके से फूल गया है और बैंड हो गया है। मैं दूसरा अस्तर दिखाता हूँ, ये भी धोया गया है। ये देखिए यहाँ पर ये एकदम सीधा और फ्रेश है, कहीं से नहीं लग रहा है कि इसको धोकर सुखाया गया है। तो दोस्तों जब हम अस्तर को धोते हैं तो सबसे पहले उसे एक फ्रेश, समतल और स्ट्रेट जगह पर सुखाना चाहिए। तो जब अस्तर इस तरीके से टेढ़ा हो जाए तो उसको सीधा करने के लिए सबसे पहले उसको हल्का सा गीला कर लें। देखिए मैं इसको यहाँ पर गीला कर रहा हूँ। अगर आपके पास स्प्रेयर नहीं हो तो ज़रूरी नहीं है कि स्प्रेयर से ही गीला करें, पानी को हाथ से छिड़क कर भी अच्छे तरीके से गीला कर लें। इसको लगभग 20% अच्छे से उसको गीला कर लेना है। देखिए मैं इसको पानी से गीला करने के बाद यहाँ इसको अच्छे से मिक्स कर रहा हूँ ताकि चारों तरफ जो है अच्छे से गीला हो जाए। और ये जो है इस तरीके से इसको बिछाइए, स्ट्रेट सीधा खींच खींच कर सीधा रखते हुए बिछाना है। तो आपका आधा काम यहीं पर हो जाएगा, आपका अस्तर जो है बहुत कुछ सीधा हो जाएगा इस तरीके से। तो दोस्तों जब भी आप अस्तर को धोएं तो उसे ऐसी जगह पर सुखाएं कि जहां पर समतल और स्ट्रेट प्लेटफॉर्म हो। और उसके बाद जब उसको प्रेस किया जाता है तो प्रेस करने वाले कपड़े को एक बार अच्छी तरीके से प्रेस कर लें ताकि उसमें से सलवट वगैरह जो है दूर हो जाए। अब देखिए यहाँ पर मैं प्रेस करके दिखा रहा हूँ इस कपड़े को। तो दोस्तों अगर मेरा ये video आपको पसंद आए तो कृपया सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद एक bell icon आपके सामने आएगा, उसे प्रेस कर दीजिएगा। प्रेस करने से आपके सामने मेरे जितने भी आने वाले video हैं उनके नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर मिल जाएंगे। तो देखिए प्रेस करने का भी एक ख़ास तरीका होता है। प्रेस को बीच से स्टार्ट कीजिए, बीच से बाहर की तरफ इस तरीके से ऐसे खींचते हुए ले जाइए, दोनों तरफ इसी तरीके से सेंटर में रख के दोनों तरफ ऐसे खींचते हुए प्रेस करना है ताकि जो कपड़ा जो है वो जो सिकड़ा हुआ था वो जो अच्छे से फैल जाए इस तरीके से। किनारों को ख़ास तौर पर अच्छे से स्ट्रेट प्रेस कीजिए।
दोस्तों, मेरा video को आप शेयर, लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। फेसबुक पर शेयर ज़रूर कीजिए ताकि ये बहुत सारे लोगों के पास पहुंच सके। इस तरीके से प्रेस करते जाना है इसको। अब देखिए यहाँ पर मैं कपड़े के बीच में दिखा रहा हूँ। यहाँ पर इस तरीके से प्रेस को रखिए और दूसरी तरफ खींचते हुए दूसरी तरफ प्रेस को लेके जाइएगा अपोजिट साइड में। हाँ, इसी तरीके से। इससे क्या है, बीच का जो कपड़ा है वो एकदम सीधा हो जाएगा और उसी के सहारे कपड़े को सीधा करते जाइए इस तरीके से। लेकिन जहाँ पर कपड़ा फैला हुआ है वहाँ पर बहुत ज़्यादा खींच कर प्रेस नहीं करना है, उसको हल्का थपकते हुए हल्का हल्का प्रेस रखते जाइए। हाँ, इस तरीके से। अब मैं नीचे के साइड पर दिखाता हूँ आपको, दूसरे किनारे पर। देखिए यहाँ पर जहाँ किनारी है, कपड़े का जो बॉर्डर होता है उसको कैसे प्रेस करते हैं। पहले उसको अच्छे से सीधा रखिए ऐसे और प्रेस को बीच में रख के उसको सीधा खींचिए, सीधा रख, रखते हुए प्रेस कीजिए ऐसे, और दूसरी तरफ भी ऐसे खींच कर प्रेस करेंगे। तो इस तरीके से ये जो है सूखते जाएगा और कपड़ा आपका सीधा होते जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात यह है कि अगर आपका प्रेस गीले कपड़े में अगर प्रेस करने के बाद करंट आता है तो उसको पहले अच्छे से गर्म कर लें, स्विच ऑफ कर लें, प्लग निकाल दें, उसके बाद प्रेस करिएगा। यहाँ पर खतरा भी हो सकता है, करंट मार सकता है, तो इस बात का ख्याल रखेंगे। और कपड़े को जब भी कहीं सुखाएं तो उसको स्ट्रेट राड पर या समतल भूमि पर अच्छे से बिछाकर सीधा करते हुए सुखाएं। दोस्तों, अभी मेरे आने वाले video जो हैं लगभग दिवाली के कुछ समय बाद आएंगे, क्योंकि दिवाली का भी सीज़न होगा और मैं शूटिंग नहीं कर पाऊँगा। हो सकता है अगर मुझे कुछ समय मिल जाए तो कुछ मैं छोटा-मोटा video बना लूँ तो उसको अपलोड कर दूंगा। अगर नहीं कर पाया कुछ video आपके सामने आएंगे जिसमें मैं blouse की cutting, सूट की cutting बताऊंगा, तो लिसनर कृपया वेट करेंगे।
के बाद ही
दोस्तों, इसमें समय तो लगता है इस काम पर, लेकिन समय देने से आपका काम जो है बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल हो जाता है। इसलिए अस्तर को हमेशा धोकर और प्रेस करके ही लगाएं ताकि आपके Blouse का जो इम्प्रेशन है, जो लुक है, वो बहुत अच्छा और बेहतर आए। दोस्तों, जिनको Blouse की cutting सीखने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, नहीं सीख पा रहे हैं, समझ नहीं आ रहा है, तो कृपया दिवाली के बाद मेरा video बहुत अच्छे तरीके से वॉच करेंगे। दोस्तों, क्योंकि मुझे बुटीक क्लास चलाने का अच्छा एक्सपीरियंस है, सिखाने का एक्सपीरियंस है, तो बहुत बहुत अच्छे तरीके से आपको Blouse की cutting सिखाऊंगा। तो कृपया थोड़ा सा वेट करेंगे, मैं आपको हर तरीके से Blouse की cutting सिखाने का प्रयत्न करूंगा ताकि आप सीख कर अपना काम शुरू कर सकें। तो दोस्तों, इसी तरह मेरे आने वाले video को वॉच करते रहें। See you next video.